वैसे तो आप सभी जानते हैं कि संगीत एक ऐसी कला है जो कि सबके दिलों में जगह बनाती है और संगीत में एक ऐसी अजीब सी कशिश है जो दिलो दिमाग को सुकून देती है। जी हाँ, करोड़ों फैन को दीवाना बनाने वाले और सबके दिल छू लेने वाले a r rahman का आज पचासवां जन्मदिन है। a r rahman के पचासवें जन्मदिन पर हम आपको उनसे जुड़ी दिलचस्प बातें बताएंगे। a r rahman का जन्म तमिलनाडु की राजधानी चेन्नई में हुआ था। जब रहमान नौ साल के थे तभी उनके पिता की मृत्यु हो गई थी। इसके बाद उनकी आर्थिक स्थिति काफी बदल गई, जिससे रहमान ने संगीत से अपने जीवन को बेहतरीन बनाया। आपको बता दें कि भारतीय संगीतकार रहमान आज दुनिया में गीतकार, संगीतकार, निर्माता, समाजसेवी के तौर पर जाने जाते हैं। और रहमान ने मणिरत्नम की फिल्म रोजा के साथ अपने फिल्मी करियर की शुरुआत की और रामगोपाल वर्मा की फिल्म रंगीला से उनका हिंदी सिनेमा से परिचय हुआ। इसके बाद बॉम्बे, दिल से, ताल, लगान, रंग दे बसंती, दिल्ली सिक्स, रॉकस्टार, हाईवे और तमाशा सहित बहुत सी फिल्मों में रहमान ने अपने संगीत का जादू इस कदर चलाया कि आज भी a r rahman को याद करते हैं। रहमान ने हॉलीवुड में अपने संगीतमय करियर की शुरुआत की। इस गीत नाना में रहमान ने दो Academy Award और एक गोल्डन ग्लोब ट्रॉफी जीती। ग्रैमी अवार्ड, ऑस्कर सहित अनेक राष्ट्रीय अवार्ड जीतकर रहमान ने दुनिया भर के प्रशंसकों को अपना दीवाना बनाया। बता दें कि इन दिनों A R Rahman film okay Jaanu को लेकर सुर्खियों में है। इस फिल्म का संगीत रहमान ने ही दिया है। रहमान ने कई फिल्मों को संगीत दिए हैं और यही नहीं, गुलजार के गीतों को a r rahman ने अपने संगीत से सजाया है। सोशल मीडिया पर a r rahman के प्रशंसकों में bollywood, हॉलीवुड, टॉलीवुड के सितारे भी शामिल हैं। सभी अपने अपने अंदाज में रहमान को जन्मदिन की शुभकामनाएं दे रहे हैं। हम भी यही कामना करते हैं कि रहमान इसी तरह अपने संगीत से फैंस का मनोरंजन करते रहें और सबको अपने संगीत से दीवाना बनाते रहे। N M F news की रिपोर्ट।